हलो दोस्तों स्वागत है आपका जीकेवित अजीम यूटीब चैनल में दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है गुरूबडी 2018 में 18 और 19 तारीक में जो निमेरिकल के जो सवाल है उसको मैं बताऊंगा इससे पहले भी मैंने गुरूबडी में जो चेप्टर वाइस भी मैंने प्र पार्चेस कर सकते हैं उसमें चेप्टर वाइस दिया हुआ है और बहुत से सवालों का अभ्यास भी दिया हुआ है ठीक है और अगर आप देखना चाहिए तो यहां पर देखिए और उसका पीडिएफ अगर एक बाच जरूर करें और अगर आप इसक्रीन पर देखें उसे तो मैंने उसे बिल्कुल विदिवत बनाया है चेप्टर वाइस अगर आप उसे खरीद चाहे तो वहाँ से खरीद सकते हैं वो से एक बार उसे जरूर देखें आज का है टॉपिक जो हम लोगा है गुरूप डी दोहजार अठारा उनिस दोहजार अठारा का अठारा से उनिस ह दिया है पहला सवाल है चार कुला मावेश को दस वोल्ट विभुवांतर आरोपित करने पर कितनी उर्जा उत्पन होगी देखिए यह मिक्स होगा मैंने चेप्टर पढ़ाया है सबके बारे में बताया है यहां पर मैं केवाल आपको सवालों को हल कराऊंगा कोश्चन नमर पहला है जो पहले दिया है आप उसे लिखिए तो क्यू बराबर दिया हुआ है चार कुला में वोल्ट बराबर वोल्टेज दे दिया अठारा वोल्ट विभुवांतर और कितना कार किया जाएगा तो हम लोग पता है कि विभुवांतर बराबर क्या होता है W बटा में होता है Q बराबर क्या होगा Q, W का मान इसमें हमको निकालना है तो मान हो जाएगा इसका W बराबर V Q बराबर 18 आईए कितना होगा, 4 यह यह आएगा, कर देंगे गुड़ा आएगा यह 72, 72 जूल आएगा यह 72 जूल आएगा तो इसका आपसन जो होगा वो C वाला सही होगा यह आपसन C सही होगा, यह कोस्चन आया हुआ है ठीक है, अब आप देखें दूसरा कोस्चन इसका दूसरा सवाल देख ले कोई बल केजी पिन की गती को 4 मीटर परती से केंड से बढ़ा कर 8 मीटर परती से केंड तक बढ़ाता है यानि 4 मीटर परती से केंड से 8 मीटर परती से केंड तक बढ़ाता है तो बल दूसरा सवाल इसमें देखिए दूसर सवाल दिया हुआ है तो M बराबर दिया है 1 kg और यहां पर दिया है V1 बराबर कितना दे दिया है 4 और यह V2 बराबर कितना दे दिया है 8 नहीं कहता है जब चार था, उसकी अति जब आठ हो गया, बढ़ गया, तो बढ़ा वाला में से कम वाले को हम क्या करेंगे, घटा देंगे, यानि बढ़ा हुआ जो एनरजी होगा, वो जो पहले वाले इनरजी से, उससे हम क्या करेंगे, इसे घटा देंगे, तो इसमें देख लिएगा, त यानि Speed को बढ़ाए गया है Force को लगाकर तो इसमें इसका मानों वही रहेगा एम का मानों वही रहेगा Change क्या हुआ है इसमें यानि V का मानों है चेंज तो हम कर देंगे V2 2 स्कौर माइनस a तो यही वजा यहाएगा या तो दोनों को अलग अलग कर ले कट यहाएगा आप रखेंगे एक के इसाइए कर दीएगा एक गुड़े वी टू कमान इसमें देख लिए आ ठेकश तो यह कितना हो जाएगा चौंशत्र रिड यह कितना हो जाएगा 16 अब आ गए अब यहां दो से भाग दे दीजे कितना आजाएगा चौविस जूल इसका अपिसरा सवाल होगा कोई कंड किसी माध्धे में 40 जूलन दू दसमदो 5 सेंट में करता है तो उसकी अविर्चि क्या होगा अविर्चिज बाराबर होता है दोलन दोलन प्रती सेकेंड होता है यह इसी को हम लोग कहते हैं कंपन प्रती सेकेंड भी कहते है तो दोलन कमान कितना हो जाएगा दोलन दिया 40 एक His और कितना सेकेंड्मिय हुआ है तोई दसमलो 5 से केंड्म quicker एक सेकेंड होगा तो यह कर देंगे 400 अबटा में कितना हो जाएगा 20 पाइश तो यह भाग दे देंगे तो कितना भाग तो सब्सक्राइगा आवरिती सोला हर्ट होगी इसका आप सुन जो होगा वह बीवला सही होगा चौथा दिया है दसमलो जीरो चार केजी की गोली को 120 केजी के गंद से दागा जाता है तो गोली 90 मीटर 30 से के वेक से बाहर निकलती हो तो बंदूग किस स्पीड से पीछे की और हटेगा इस तरह का सवाल मैंने बहुत लगा जाया है लेकिन आप ये चुकी परिक्ष्छा में आया तो आप इसे देख लीजिए मैं इस सारे सवाल आपको इसमें हल ही कराऊँगा देखिए इसमें दो बाते होती है एक क को माल लिए M1 माल लेते हैं इसकी वेग को हम V1 माल लेते हैं बंदू के वेट को हम माल लेते हैं M2 और इसके वेग को माल लेते हम V2 बस कहता क्या है M1 तो M1 बराबर कितना दिया हुआ है M1, यानि गोली के 0.04, 0.04 दिया हुआ है, ठीक, केजी दिया हुआ है, ठीक है, गन को दागा है, गन का वेट केतना दिया है, 120 केजी दे दिया है, ठीक है, दागा जाता है, गोली 90 मीटर, गोली केतना है, 90 मीटर, 30 से के वेक से निकलती है, तो बंदुक किस वेक से जाएगा, जाहिर से बात है, ठीक है, नीटन के थर्डला के हिसाफ से यह पीछे जाएगा, तो किस हो जाएगा, तो अब इसको हम देख लेते हैं, इस सवाल को, सुत्र है इसका M1 V1 बराबर M2 V2, समवेक सनक्षण का यह सुत्र है, समझने बात को, समवेक सनक्षण वाला, अब आप यह आराम से, इस सवाल को लगा, यह M1 का मान दिया हुआ है, 0.04, ठीक, गुडे V1 का मान दिया है, 90, बराबर M2 का मान दिया है, 120, गुडे V2 का मान, क्या है, बंदू का वेक, जो जटका पीछे की और जाएगा, यह वाला, इसको मैं चाहूं, तो यहाँ पर भी लिख सकता हू V2, यह क्या होगा, हमें पता करना है, ठीक है, तो जाहिर से बात है, कि अब V2 बराबर कितना हो जाएगा, 0.04, गुडे 90, बटा में 120, ठीक, इसका भाग देंगे, इस से, इस से कटेगा, यह 3, 3 के 9, यह 3, 4 के 12, बराबर आएगा, आप देख लिएगा, 0.04, ठीक है, गुडे 3, बटा में केतना होगा, 4, उपर नीचे कर देंगे गुडा, गुडा कर देंगे इसको, तो इसका मान केतना हो जाएगा, 4, गुडे 3, बटा में केतना हो जाएगा, 4, 100 हो जाएगा, यह इस से कटेगा, यह इस से कट जाएगा, केतना बचेगा, 3 बटा में 100, इसी जो होगा आपका D सही होगा, इसका D सही होगा, ठिक, इस तरह का मैंने question बहुत कराई है, आप इसे देखेगा, ये गुरुडी मैया हुआ है, पांचवा सवाल, 70 kg का एक व्यक्ती 90, 70 kg का एक व्यक्ती 90, जूल उर्जा खर्च करके उचाई पर पहुंचता है, उसकी उचाई ह होगी, ठिक, इसको देख लीजिए, इसे देखिए, ये वाला सवाल है, पांचवा, पांचवा देखेगे, 70 kg, तो सबसे बड़ी चीज जो दिया है, लिख लीजे, M बराबर कितना दिया है, 70 kg, फिर उसके बाद दिया हुआ है, एनर्जी खर्च किया है, और क्या उचाई पर गया है, तो इस्ति उर्जा बराबर कितना दिया है, अन्ठानवे सो जूल, ठीक है, पहुंचता है, व्यक्ति की उचाई क्या होगी, हमको नहीं पता, ये उचाई पर गया है, यानि कोई 70 kg व्यक्ति का आदमी कोई चीज चढ़के किसी उचाई पर चला गया है, जब उ उचाई पर गया है, तो जाहिर से बात है कि जब उचाई पर गया, तो उसमें कुछ इनरजी स्ट और होगी, अब वो इनरजी खर्श किया ही, क्या इनरजी ही स्टोर होगा है, इस तरह से इसके लिए इससी जूख़िया के लिए सुत्र होगा, U बराबर अंग्सुआ प्रह 1 दूब्स आलना इसलिधे एच बराबर अंठानवे 100 बटा में 60 गुड़े 10 एच बराबर केतना हो जाएगा एच से चटे यह जिरू हिस से चट जायेगा अंठानवे बटा में 10 हो गया फॉर होगा भाग देंगे तो कटे गा यह 7 आते कम साथ आ साथ चोगे 28, 14 मीटर होगा, इसका आपसन जो होगा पांचवे का, ये भी डी सही होगा, ठीक है, अब आते हैं, छठवा सवाल, छठवे सवाल पे देखते हैं, छठवा सवाल क्या है, किसी उंचाई से एक पिंड गिराई जाती है, चोथे सेकेंड में तैकी गई दूरी होगी, जहाँ जी का मान दिया है, 10 मीटर पती सेकेंड, किसी उंचाई से, मान लिए कि वो उंचाई जो है, हमें पता नहीं है, पिंड गिराई जाती है, यानि उपर से पिंड गिराई जाती है, यानि यह समझ लीजे कि एतना बड़ा उंचाई है, और एक पिंड को ऐसे गिराई जा रहा है, कहता कि पिंड के चोथे सेकेंड में, टी बरावर कतना दे दिया है, चार, टी बरावर चार दे दिया है, इस तो यह ब्रावर होता है UT, अचा गिराया जा रहा है तो इसका वेग क्या होगा रम्भिक वेग जीरो अंतिम वेग की बाती नहीं है इसलिए सुत्र होगा हाफ GT स्कोायर होगा ठिक, वही वाला गती वाला फार्मूला जो होता है गती का दूसरा समिकर्णी है यह बस यहां G होता है एक जगा पे तो H बराबर हमें निकालना है U का मान 0 है तो हम लिखेंगे 0 गुडे T प्लस एक बटा 2 G का मान दिया हुआ है 10 गुडे T का मान कितना है चार का वर्ग तो H बराबर हम लिखेंगे अब यह तो 0 होई गया तो 1 बटा 2 गुडे 10 गुडे कितना 16 तो H बराबर कितना होगा भाग दे देंगे इसको तो यह कितना होगा 5 16 पाचे 80 मीटर यह आएगा उत्तर देखते हैं इसका अफ्शन 20 होगा छटे का यह छटा सवाल था अब आते हैं सातवा सवाल सातवा सवाल देखते हैं बहुत छोटे छोटे RRB में कोस्टन पूछे जाते हैं आप बिना किसी उल्जहन में पड़े हुए किसी तमासे में पड़े हुए आप इन सवालों को करिए मैंने इस पे वीडियो बनाया है बिलकल वो फिरी है हाँ आप PDF खरिदना अगर कि उसमें मेरा कुछ पैसा लग गया है बनाने में मैंने उसको शौक में बनाया है बनवाए है उसे तो वो पहला पार्ट है उसके बाद दूसरा पार्ट भी उसमें आएगा बहुत जल तो आप अगर वो PDF चाहिए तो आप जाकर जरूर डाउनलोड करिए उससे हमारे चैनल वाट के एक विधुत लैंप द्वारा प्रति दिन आठ घंटा उपयोग किया जाता है तो लैंप द्वारा एक दिन में प्रियोग के की गई उर्जा यूनिट है देखिए यूनिट बराबर क्या होता है यूनिट बराबर अगर दिन तो है नहीं नहीं तो दिन भी होता है वाट घंटा, गुड़े क्या होगा, एक हजार, ठिक, जिदी, एक हजार वाट अगर एक हजार आगर फट गंट तक चलेगा, तो वह एक यूनिट होता है, वाट दे जिए है इसमें, एक सो पीस, गुड़े घंटा दे दिया है 8 ठिक और यो गया दे लाम्प में यूनिट एनेर्जी होगी 1000 का इसमें हम भाग दे देंगे यह जब करेंगे इसमें हम भाग कर देंगे अब भाग जब करेंगे तो देख लीजिए ये कट गया इस से ये वयला कट ग़या इस से और 12 वठे 96, ये मान जो होगा, वो 96 बटा में 100 होगा, तो होगा 0.096, यूनिट एनरजी ये होगी, बहुत सिंपल सवाल उचा गया है, ये होगा आपका B वगा इसका अपसन, ये सवालों को आपको इसी तरह से लगाना है, अगला सवाल देखिए, 40 के जिभार वाली लड़की 4 सेकेंड में 5 मीटर तक उचाई वाली सीड़ी पर तेजी से चड़ जाती है, उसके दोरा विक्सित शक्ती का मान होगा, जहां जी बराबर 10 मीटर 30 सेकेंड स्क्वार है, आईए, यहाँ पे देखते हैं, माल लीजी, ये कोई, अब इसे देखिए देखिए, अब कहीं भी किसी चैनल पर पढ़ें आप, लेकिन इसी तरीके से पढ़ें, जैसे मैंने आपको इमिरिकल बताया है, देखिए, आठ हमा वाला सवाल है, आठ नमबर, सवाल नमबर 8, माली ये कोई सीड़ी है, माली ऐसे कोई सीड़ी है, और इस तरह से इस पर को रही है, इसका वेट कितना है, इसका तर्मान कितना है, 40 है, यानि M बराबर 40, चढ़ जाती है, कितना समय लेती है, यहां से यहां आने में, यानि लगभग यह उंचाई तै करने में, चढ़ तो रहे हैं यहां से, लेकिन प्रते की उंचाई क्या है, बढ़ रही है, यह वा पाँंच तो शित शाकति कमान क्या होगा अब देखे शकती कमान गया करने के लिए हम जानते हैं कि डावलू बटा में ऐंघीए इनेरजी निकालनी पड़ेगी, इस्थिति जूर्जा है, वो लड़की जतनी उचाई पे चलती चली जाएगी, उसमें एनर्जी जो इस्टोर होगा, उचाई पे जाएंगे तो इस्थिति जूर्जा, और चलेंगे तो क्या होगा, या ठारे हुए हैं कहीं पर भी, किसी भी जगह पे इस्थिति जूर्जा होगी, अगर गती अगर आप करेंगे, तो वो कौन से एनर्जी होगी उसमें, काइनेटिक एनर्जी, और उचाई पे चड़ते हैं, तो उसको कहते हैं, रुत्विय इस्थिति जूर्जा, तो उसका सुत्र मैंने बताया है कि यू बराबर क्या होता है M, G, H, M का मान दिया है, 40, G का मान दिया हुआ है, 10, H का मान दिया है, 5, यही दिया हुआ है, 400 के इतना हो जाएगा, 2000, यह होए गया, 2000 जूल, ठिक, अब यह जो मान है, यह W है, यही क्या है, W है यही वाली इनर्जी अब P बराबर P बराबर 2000 बटा में T कमान कितना दिया है 4 दिया हुआ है T कमान इसमें कितना दिया हुआ है 4 दिया हुआ है तो अब हम इसमें से निकाल देंगे 4 पाचे 20 कितना आजाएगा 500 वाट यही इनर्जी है मैंने इसके बारे में हर तरह से वीडियो बनाया अगर आपको देखना है तो मेरे पूराने वीडियो देखिएगा ठीक है कितना आया है यह इसका अपसन सी साई होगा दो परतिरोद नवा सवाल नवा सवाल को देख लिए जा नवा सवाल को देखिए कहता है दो प्रतिरोद 10 ओम 20 ओम सरिंखला में जोड़े हैं 6 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा है यानि दो प्रतिरोद है ऐसे ऐसे माल लिजे प्रतिरोद है एक प्रतिरोद यह है इसको स्रिंखला में जोड़ दिया गया है किसमें जोड़ा गया है स्रिंखला या निस तरिणी में और इसमें बैटरी लगा दिया गया है 6 वोल्ट का 6 वोल्ट की बैटरी से लगा दिया गया है यह पुलस और माइनस तीस, V कमान केतना होगा, छे, I कमान हमें निकलना है, ठीक है, I अब ये वाला भी लिखते हैं आप लोग, ठीक है, तो V बराबर और लिखेगा, I into R, इसलिए I बराबर, V बटा में, R, V कमान दिखे दिया हुए, छो, अब बटा में केतना दिया है, तीस, सौरी, छे बटा में एक बटा में, पांच, इसलिए I बराबर कितना होगा, जीरो दसमलो दो, एमपीर मान होगा इसका, ये आप्शन जो इसका, A सही होगा, दसमस वाल, यदि दस न्यूटन और पांच न्यूटन के दो बल, एक ही वस्तू पर, एक ही दिशा में लगाए जाते हैं, तो वस्तू पर कारिरत कुल बल का, कुल, कुल बल का मान कितना होगा, ठीक है, तो देखिए, अब इसको समझे, इस वाले सवाल को समझे, नवा सवाल तो हो गया, ये भी आसान सवाल है, दिलकुल आसान है, ये दसमा सवाल है, दसमा सवाल देख लीजिए, यदि दस न्यूटन और पां और इसी यहां देखिए ऐसे, एक वस्तू है, इस पे बल लगाया जा रहा है, कितने का, दस न्यूटन का, एक और इसी के दिशा में पांच न्यूटन का भी बल लगाया जा रहा है, तो इसका दोनों का, एक ही दिशा में है, तो दोनों क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंग तो आप इन सवालों को जरूर करें और देखें और समझें मैंने इस पर बहुत निमेरिकल हाला कि मैंने कम ही लगा है लेकिन चेप्टर वाइज हुआ है अब बहुत सालिड है जो उसको पढ़ लेगा वो उसका गुरूप डी में निमेरिकल रुकना नहीं है कहीं से यह कलेग एम कमान केतना दिया है साथ गुड़े चार छचचव के 24 दो सो चालिस न्यूटन न्यूटन बल है यह सिंपल सवाल है भाई एकदम यह कुछ भी सवाल नहीं है बहुत हमां सवाल को देखें तो यह वाला लिखेगा देखेगा यदि कोई वस्तू यदि कोई वस्तू से दस सेमी दूरी पर रखी हो तो उसका रवरदन कितना होगा यह बहुत अच्छा सवाल है देखें यह कोश्चन है बहुत बढ़िया देखें यह यदि कोई वस्तू पांच सेमी भगरता आर बराबर कितना हो जाएगा आधा होता है पांच बटा में टू बराबर दू दस नमलो, पाँच सेमी, एह बराबर, और चुकि ये उत्तल है, उत्तल है, तो इसका फोकस दूरी एह बराबर के कितना होगा, प्लस रहेगा, प्लस टू पैंट फाइफ सेमी, ठीक, उसके बाद कहता है, सेमी पर उत्तल दरपन से दूरी पर रखिया वस्तु, यू बराबर, यहां पर जायेगे तो धन होता है तो यहां पर यू कमान कितना हो गया है दस दस से मी है ठीक है मैं इसको हटा दे रहा हूँ समझने के लिए मैं इसको बनाया था इसको हटा दे रहा हूँ ठीक है कहता क्या है कि तो आवर्धन छमता M बराबर M बराबर होता है माइनस V बटा में U आवर्दन छमता होता है दरपन का ठीक है उतल चाहिए आउतल दोनों का होता है तो अब इसमें हम लोगों को निकालने के लिए के चाहिए U तदी है V कमान चाहिए तो ये आएगा यहां से सूत्र है एक बटा एफ बराबर एक बटा में V प्लस एक बटा में U यही होता है सुत्र है एक बटा एफ कमान दे दिया है दू दस मलो पांच बराबर दे दिया है एक बटा में वी माइनस दस यह पलस होगा माइनस दस ठीक है तो इसको अब हम लिख सकते हैं कि एक बटा में दू दस मलो पांच एक स्टेप और आप देख लें एक बराबर एक ब बटा में दस हो जाएगा ठीक है अगर फिर आप करें इसे तो आप इसको इधर ले आएंगे तो एक बटा में दू दस मलो पांच आई ये प्लस एक बटा में दस बराबर एक बटा में वी हो जाएगा और ये दोनों को जोड़ेंगे तो ये कितना जाएगा तो ये जब दोनो को आप करेंगे इसमें तो यह ऐगा 25 अब बटा में यहाँ जाएगा 10 प्लस 2 दस मलो 5 बराबर एक बटा में V ठीक है अब यह एक बटा में V जो होगा वो यह दोनों जुड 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 जाएगा तो होगा 12 दस मलो 5 पांच वी बराबर कितना हो जाएगा पचीस इसलिए वी बराबर कितना हो जाएगा दो भाग देदेंगे देख लिए ये ये वी बराबर कितना होगा पचीस दसमलो बारा दसमलो पांच का भाग देदेंगे तो वी बराबर कितना हो जाएगा दो बार जाएगा केबल तो वी कमान दे दिया है दो वटा में यू कमान कतना दिया है 10 इसलिए आजरी रहता है यह यू कमान रीड है तो यह जाएगा प्लस कि 2 वटा में 10 या M रादर कितना होगा 0.2 अवर दन झामता यानि वस्तु से छोटा बनेगा यह चोटा बनेगा और सीधा बनेगा ठीक है तो यह था आप्षन इसका आप्षन होगा सी तो यह कुछ कोस्चन थे जो उस तारीक में आये थे ठीक है इसके दो खंड होंगे एक अगला और आएगा उसमें 12 सवाल और आपको मिलेंगे तो मैंने उसमें सब्सक्राइब मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा जैहिन